जय भीम, जय संविधान, जय भारत, नमो बुद्धाय। दोस्तों, आप देख रहे हैं BahujanHistory चैनल। मान्यवर KANSHI RAM द्वारा रचित the chamcha Age का मुकम्मल एवं प्रामाणिक हिंदी अनुवाद। chamcha yug। chamcha yug के अनिष्टकर प्रभाव। पचास वर्षों से भी अधिक समय तक चले chamcha yug ने उत्पीड़ित और शोषित भारतीय जन को बहुत अधिक प्रभावित किया है। राजनीतिक प्रभावों से शुरू होकर आज इसने जीवन के सभी कारोबारों और मानव गतिविधि के सभी क्षेत्रों में उन पर अपना प्रभाव छोड़ा है। chamcha yug के इन तमाम प्रभावों को अनिष्टकर कहा जा सकता है, केवल अनिष्टकर और कुछ नहीं। इनमें सबसे खतरनाक अनिष्टकर प्रभावों को सात श्रेणियों में रखकर अगले कुछ पृष्ठों में उनकी विवेचना की गई है। यह इस आशा से किया जा रहा है कि प्रभावित भारतीय न केवल इन अनिष्टकर प्रभावों से मुक्ति के तरीकों और साधनों की खोज करेंगे, बल्कि chamcha yug का ही अंत कर देने के लिए भी संघर्ष करेंगे। एक आम्बेडकर आंदोलन को बड़ी बाधा। समूचे भारत में संघर्ष कर रहे उत्पीड़ित भारतीयों को उन्नीस सौ तीस के आसपास डॉक्टर बी आर आम्बेडकर का नेतृत्व मिला। बाद के वर्षों में उन्होंने जो संघर्ष शुरू किए और चलाए, उन्हें आम्बेडकरी आंदोलन अथवा उत्पीड़ित भारतीयों का स्वतंत्र आंदोलन कहा जा सकता है। इस आंदोलन का तात्कालिक प्रभाव यह हुआ कि डॉक्टर आम्बेडकर के नेतृत्व ने एक हज़ार नौ सौ तीस से बत्तीस के गोलमेज सम्मेलनों में उनको मान्यता और अधिकार दिलाने में कामयाबी हासिल की। चौबीस सितंबर उन्नीस सौ बत्तीस को गांधीजी ने अछूतों पर पूना समझौता थोप दिया। डॉक्टर आम्बेडकर ने तभी समझ लिया कि उनके नेतृत्व में चलने वाले उत्पीड़ित भारतीयों के स्वतंत्र आंदोलन के लिए भविष्य में इसके क्या परिणाम होंगे। किंतु अपने लोगों की असहायता को ध्यान में रखते हुए उन्होंने पूना समझौते पर इस आशा से हस्ताक्षर कर दिए कि आने वाले वर्षों में इस स्थिति में सुधार हो जाएगा। उसके बाद उन्नीस सौ छप्पन तक वह पूना समझौते की देन chamcha yug के अनिष्टकर प्रभावों का प्रतिकार करने को मौजूद रहे। लगभग चौबीस वर्षों के इस दौर को देखने पर हम यह निष्कर्ष दे सकते हैं कि उनके जैसे कद और सामर्थ्य वाले व्यक्ति के लिए भी यह काम बहुत बड़ा था। उन्नीस सौ छियालीस में उन्हें स्वयं को भी संविधान सभा में चुनवाने के लिए बंगाल जाना पड़ा, जबकि उनकी पार्टी पूरे भारत में हार गई थी।
उन्नीस सौ बावन के चुनावों में उनकी पार्टी फिर से हार गई। उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ चौपन के चुनावों में वह स्वयं कांग्रेस के ऊंची जातियों के अनजान से हिंदू प्रत्याशियों से हार गए। इस दौर के अंत में वह chamcha yug के अनिष्टकर प्रभावों को दूर करने में काफी हद तक कामयाब रहे। इस प्रकार उन्नीस सौ छप्पन में हमें सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और यहाँ तक कि धार्मिक मोर्चे पर भी आम्बेडकरी आंदोलन में एक उफान दिखाई देता है। किंतु दुख की बात है कि उसके बाद वह हमारे बीच नहीं रहे। शायद अपने जीवन के अंत को भांपते हुए ही उन्होंने अपने सिपहसालारों और लोगों के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण संदेश छोड़ा था। मैंने जो कुछ भी किया है वह मैं अपने जीवन भर भीषण दुखों और अंतहीन कठिनाइयों से गुजरने के बाद और अपने विरोधियों से लड़ते हुए कर पाया हूँ। बहुत मुश्किल से मैं इस कारवां को यहाँ तक लाया हूँ जहाँ यह आज दिखाई देता है। इस कारवां की राह में चाहे जो रुकावटें आएं, यह कारवां यूं ही आगे बढ़ता रहे। यदि मेरे सिपहसालारों में इस कारवां को आगे ले जाने की सामर्थ्य न हो तो वे इसे यहीं छोड़ दें, किंतु वे किसी भी परिस्थिति में इसे पीछे न जाने दें। मेरे लोगों को मेरा यही संदेश है। किंतु जैसा हम अब 26 वर्ष बाद पीछे मुड़कर स्पष्ट तौर पर देख और जान सकते हैं, इस कारवां को आगे नहीं ले जाया जा सका है। बाबा साहेब के सिपहसालार उसे वहीं का वहीं भी नहीं रख सके और यह इतनी तेजी से पीछे की तरफ फिसला कि लगभग चकनाचूर ही हो गया। आम्बेडकरी आंदोलन के लिए हर स्तर पर बाधा ही बाधा है। सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक क्षेत्रों में यह आंदोलन लगभग गायब ही है। आम्बेडकरी आंदोलन की विफलता ने बाबा साहेब आम्बेडकर के बनाए तमाम संगठनों में विभाजन कर दिए। राजनीतिक क्षेत्र में आरपीआई लगभग एक दर्जन गुटों में बंट गई है और सबके सब एक दूसरे से लड़ रहे हैं। दलित पैंथर्स आए और आरपीआई के गुटों से भी अधिक तेजी से गिर गए। उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक एससीएफ या आरपीआई राजनीतिक दल को महाराष्ट्र और पंजाब दोनों ही जगहों में मान्यता मिली। एक अखिल भारतीय पार्टी बनने के लिए आगे बढ़ने के बजाय वह धड़ाम से नीचे आ गिरी। महाराष्ट्र में एक दर्जन विभाजन हो जाने के कारण आम्बेडकरी आंदोलन की राजनीतिक प्रगति की ग्राफिक प्रस्तुति संभव नहीं है। आम्बेडकरी आंदोलन के राजनीतिक उत्थान और पतन को स्पष्ट करने के उद्देश्य से पंजाब में इसकी उपलब्धि का ग्राफ हम यहाँ दे रहे हैं।
पंजाब में पार्टी में कोई विभाजन नहीं है, इसलिए ग्राफिक प्रस्तुति संभव है। इस पुस्तक में दिए गए ग्राफ में उन्नीस सौ बावन से 1980 तक का समय लिया गया है, जब पंजाब में पिछला आम चुनाव हुआ था। आम्बेडकरी आंदोलन का सबसे दुखद हिस्सा यह है कि बाबा साहेब आम्बेडकर के सिपहसालार न केवल कारवां को आगे ले जाने में नाकामयाब रहे, बल्कि आम्बेडकरी आंदोलन के सबसे कट्टर दुश्मनों के हाथों में निकृष्टतम किस्म के चमचे बन गए। मानो यह अपने आप में काफी नहीं था, आम्बेडकरी आंदोलन को दबाकर रखने में उनका निहित स्वार्थ हो गया है। इस तरह जो लोग विशेषकर महाराष्ट्र में आम्बेडकरी आंदोलन को फिर से खड़ा करना चाहते हैं, उन्हें आम्बेडकरी चमचों के कड़े विरोध का सामना करने को तैयार रहना होगा। दो संभ्रांत वर्ण का अलगा। शूद्रों और अतिशूद्रों का शताब्दियों तक उत्पीड़न और शोषण हुआ और उन्हें कुचला गया। मान्यता और कुछ अधिकार मिलने के बाद अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लोगों ने बड़ी संख्या में शिक्षा प्राप्त की। इन शिक्षित लोगों को बड़ी संख्या में पंजाब में आम्बेडकरवाद का उत्थान और पतन। Scheduled castes federation, Republican Party of India. चुनाव वर्ष। पंजाब में आम्बेडकरवाद के उत्थान और पराभव को प्रदर्शित करने वाला यह ग्राफ न केवल पंजाब में अपितु संपूर्ण भारत में जहां जहां आम्बेडकरी आंदोलन विद्यमान था, उसकी गंभीर बाधा सेटबैक की ओर संकेत करता है। सरकारी नौकरियों में खपा लिया गया। आज तमाम तरह की सरकारी नौकरियों में इन शिक्षित कर्मचारियों की संख्या 20 लाख से ऊपर है। कुछ शिक्षित और अर्ध शिक्षित लोगों को विभिन्न राजनीतिक दलों ने अपना लिया ताकि वे अजा अज्जा वोट बैंक तक अपनी पहुंच बना सकें। इस तरह उत्पीड़ित भारतीयों में संभ्रांत वर्ग का उदय हुआ। इस संभ्रांत वर्ग की प्रकृति को ध्यान में रखते हुए मैं इसे उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग कहता हूँ। इस संभ्रांत वर्ग को न तो शासक संभ्रांत वर्ग ने खपाया और न ही विपक्ष के संभ्रांत वर्ग ने, ये दोनों ही इन्हें चमचों की तरह इस्तेमाल करते हैं। इस उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग के राजनीतिक हिस्से को बस चमचे ही समझा जाता है, किंतु इसके नौकरशाही हिस्से को हम चमचों के चमचे कहते हैं। इन दोनों ही किस्मों के बारे में हम अन्य अध्याय में अलग से चर्चा कर चुके हैं।
यहाँ हमारी दिलचस्पी इस तथ्य पर जोर देने में है कि इन दोनों ही किस्मों के उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग को आम उत्पीड़ित भारतीयों से अधिकाधिक अलग किया गया है। यह उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग तो संरक्षात्मक भेदभाव की अवधारणा की देन है, इसलिए यह संभ्रांत वर्ग अपने संभ्रांत हितों की संरक्षा के लिए संरक्षात्मक भेदभाव के उन विषयों पर अधिक ध्यान केंद्रित करने को प्रवृत्त होता है। संरक्षात्मक भेदभाव में एक निहित स्वार्थ विकसित हो गया है और जाति उन्मूलन के लिए होने वाला संघर्ष गिरकर उत्पीड़ित संभ्रांतों के लिए अधिकाधिक रियायतें मांगने के स्तर पर आ गया है। चमचों के इस किस्म निर्माता अर्थात शासक जातियों को इस अलगाव को प्रोत्साहन देने में अपना ही हित दिखाई देता है, क्योंकि अनुसूचित जातियों अनुसूचित जनजातियों की हैसियत में कोई भी वास्तविक बदलाव होने से यथास्थिति गड़बड़ा जाएगी। इसलिए संरक्षात्मक भेदभाव एक ऐसा खेल बन गया है जिसे शासक जातियां और उनके चमचे उत्पीड़ित संभ्रांत जन दोनों ही खेलते हैं, जहां पिछड़ेपन को संरक्षित रखने में प्रत्येक समूह का अपना अलग हित है। उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग के अलगाव के इस खेल में सभी पार्टियां इन उत्पीड़ित समुदायों से अपने अलग चमचे बनाकर रख रही है। इस छोटे से अंश को बनाए रखने की प्रक्रिया का इस उत्पीड़ित समुदाय पर अत्यंत प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। जहां अजा अज्जा समुदायों की आम स्थिति पिछले 35 वर्षों में लोगों की आम स्थिति के मुकाबले लगातार तेजी से बिगड़ रही है, वहीं चमचों उत्पीड़ित संभ्रांत जन की स्थिति लगातार बेहतर होती जा रही है और वह भी देश की आम हालत के मुकाबले कहीं अधिक तेजी से। इस तरह संभ्रांत जन के अलगाव का यह खेल खेलने में ऊंची जातियों के हिंदुओं के निहित स्वार्थ विकसित हो गए हैं। संभ्रांत वर्ग के इस अलगाव के कारण अजा अज्जा और अन्य उत्पीड़ित भारतीयों का आम समूह बस बंधुआ गुलाम बनकर रह गया है। इनमें से 90% से भी अधिक लोग सम्मानजनक जीवन के लिए भी बेहद तरस रहे हैं। जीवन स्थितियों में भारी आम गिरावट के अतिरिक्त इन लोगों के खिलाफ अत्याचार के मामले दिन व दिन और वर्ष प्रति वर्ष बढ़ते ही जा रहे हैं। तो ग्रामीण भारत में अधिकांश उत्पीड़ित भारतीय अपने जीवन यापन के लिए जमींदारों पर बहुत अधिक निर्भर करते हैं। उनके लिए उत्पीड़न से लड़ना संभव नहीं है, क्योंकि इसका विकल्प भुखमरी है। स्वतंत्रता के लिए थोड़ा सा आग्रह भी उन्हें बेरोजगार कर सकता है, जिससे वे डरते हैं।
जहां कहीं श्रमिक संगठित हुए हैं, वहां जमींदारों ने अत्यंत जघन्य अत्याचार किए हैं, उनकी झोंपड़ियां जला दी गई हैं, उनकी औरतों से बलात्कार किया है और कभी कभी तो उन्हें जलाकर मार भी डाला है। केवल इस शोषणकारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था में बदलाव ही उन्हें मुक्त कर सकता था। शासक जाति की सरकार की उसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। उत्पीड़ित ग्रामवासी इसे अपने बूते पर नहीं कर सकता, किंतु जो उत्पीड़ित संभ्रांत वर्ग कुछ करने की स्थिति में है, वह अधिसंख्य लोगों से अलग हो गया है। शहरी इलाकों में मलिन बस्तियां बढ़ रही हैं, फुटपाथ पर रहने वालों की संख्या बढ़ रही है। वहां रहता कौन है? गांवों में सामंती आकाओं के सताए अजा, अज्जा और अन्य पिछड़ी जातियों के लोगों की बढ़ती भीड़ शहरों की मलिन बस्तियों के आकाओं की गोद में आ पहुंची। इस प्रक्रिया में केवल कुछ एक व्यक्ति नहीं बल्कि समूचा संभ्रांत वर्ग संलिप्त है। हालांकि हमारी दिलचस्पी ऐसे उदाहरण देने में नहीं है, किंतु अपनी बात को प्रमाणित करने के क्रम में स्पष्टता और विश्वसनीयता के हित में हम बिल्कुल न चाहते हुए भी यहाँ फोटो के साथ एक उदाहरण दे रहे हैं। यह उदाहरण महाराष्ट्र के गवई परिवारों से संबंधित है। इस उदाहरण से हमारी बात अत्यंत विश्वसनीय ढंग से प्रमाणित हो जाती है। 1974 में बाबरूवन गवई और उनके छोटे भाई ने अपने गांव में सम्मान से जीने की कोशिश की तो उनकी आंखें निकाल ली गई। गांव में बाबरूवन की बेटी ने गांव के सामंती सरदार के अवैध बच्चे को जन्म दिया था। उस समय खूब प्रचारित की गई इस घटना से उत्पीड़ित जन की उस विशाल संख्या की दुर्गति का पता चलता है जिसका प्रतीक गवई बंधु हैं। दूसरी ओर इन पीड़ित समुदायों के उत्पीड़ित संभ्रांत जन उन्नति कर रहे हैं, चाहे वे राजनीति में हो या नौकरशाही में। उसी वर्ष 1974 में आरपीआई के अध्यक्ष आर एस गवई महाराष्ट्र परिषद में उपसभापति थे और मान्यवर पीजी गवई महाराष्ट्र सरकार के गृह सचिव थे। अलगाव का अंत यही नहीं हो जाता, यह खाई और भी चौड़ी होती चली गई। आने वाले वर्षों में मान्यवर आर एस गवई उन्नति करके महाराष्ट्र परिषद के सभापति बन गए और मान्यवर पीजी गवई महाराष्ट्र सरकार के मुख्य सचिव बन गए, जबकि बाबरूवन गवई का दुख और शर्म समय के साथ बढ़ते ही गए। मैं फिर दोहराता हूं कि मैं भारी मन से अपनी बात को प्रमाणित करने के क्रम में स्पष्टता और विश्वसनीयता के हित में यह उदाहरण देने को बाध्य हुआ हूँ। किसी व्यक्ति की निंदा करने का मेरा कोई इरादा नहीं है।
इसके अलावा इसकी भी सहज कल्पना की जा सकती है कि डॉक्टर आम्बेडकर के अपने समुदाय में और महाराष्ट्र राज्य में इस तरह का अलगाव कटाव हो सकता है, तो अन्य समुदायों और अन्य राज्यों में यह और कितना अधिक हो सकता है। तीन, उत्पीड़ितों और शोषितों के स्वतंत्र आंदोलन को नष्ट और हतोत्साहित करना। हम यह पहले ही देख चुके हैं कि हमारे समाज में चमचों की बहुतायत ने किस प्रकार आम्बेडकरी आंदोलन को नष्ट कर दिया था। अनुसूचित जातियों के अन्य छोटे छोटे आंदोलन। अभिजात्य का परिणाम। अभिजात्य के कारण अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों में अभागी तथा असमान तीनन वर्गों की वृद्धि के परिचायक। एक राजनीतिज्ञ, दो नौकरशाही, तीन सामान्य जन को दर्शाने वाले छायाचित्र नीचे दिए गए हैं। 1974 के दौरान ही आर एस गवई भारिपा के अध्यक्ष तथा विधान परिषद के उपसभापति थे। बाद में वे विधान परिषद के सभापति बने। इस अभागी घटना के वर्ष 1974 में पीजी गवई महाराष्ट्र सरकार के गृह सचिव थे। बाद में वे महाराष्ट्र सरकार के मुख्य सचिव बनकर उठ गए। अपने गांव में सम्मानपूर्ण तरीके से रहने का प्रयास करने के कारण बबरूवन गवई और उनके छोटे भाई को 1974 ईस्वी के दौरान अपने ही गांव में आंखें फोड़ दी गई। समय के साथ साथ बदन गवई की दुर्गति और शर्म बढ़ती गई। उड़न छू हो गए। chamcha yug का एक अनिष्टकर प्रभाव यह हुआ कि अनुसूचित जनजातियां अपने ही भले के लिए राजनीतिक शक्ति का इस्तेमाल करने की राजनीतिक क्षमता विकसित नहीं कर पाईं। लगता है chamcha yug में उन्हें आनंद मिल रहा है। उन्हें जो कुछ भी दिया जाता है वे उसी में संतुष्ट महसूस करती हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि इतने वर्षों की तमाम उन्नति के बावजूद केंद्रीय मंत्रिमंडल में कभी कोई अनुसूचित जनजाति का मंत्री नहीं हुआ है। बहरहाल एक आश्वस्त करने वाली बात यह हुई है कि देश के झारखंड और उत्तर पूर्व के हिस्से में आदिवासी दबाव की कसक महसूस करने लगे हैं। अन्य पिछड़ी जातियां chamcha yug से सबसे बुरी तरह से प्रभावित दिखाई देती हैं। हमारे समाज के सर्वाधिक उत्पीड़ित और शोषित लोगों अर्थात अजा अज्जा को तो 17 अगस्त 1932 को मान्यता और थोड़े अधिकार मिल गए, किंतु अन्य पिछड़ी जातियों को अभी तक कोई मान्यता और कोई अधिकार नहीं मिले हैं। हालांकि 50 वर्ष का लंबा समय बीत चुका है।
डॉक्टर आम्बेडकर बेहद बुद्धिमान थे कि उन्होंने पहले मान्यता पर जोर दिया, जबकि गांधी जी 1930 से 32 के गोलमेज सम्मेलनों के दौरान बिना मान्यता के अधिकारों के लिए दबाव बना रहे थे। डॉक्टर आम्बेडकर ने अंग्रेजों के जाने से पहले अजा अज्जा के लिए मान्यता हासिल कर ली, किंतु उस दौरान अन्य पिछड़ी जातियों ने इस मामले को ऊंची जातियों के हिंदुओं की सद्भावना पर छोड़ दिया। आज संवैधानिक प्रावधान के 36 वर्ष बीत जाने के बाद और काका साहेब कालेलकर और मंडल आयोग के बावजूद अन्य पिछड़ी जातियां मान्यता और अधिकारों से वंचित हैं। अन्य पिछड़ी जातियां दावा करती हैं कि वे शून्य हैं। कैसी दुखद स्थिति है, कैसे व्यापक प्रभाव हैं chamcha yug के। अल्पसंख्यक तो कत्लगाह में हैं। सबसे बड़े अल्पसंख्यक मुसलमान अंतहीन और नियमित सांप्रदायिक दंगों से सबसे बुरी तरह से प्रभावित हैं। हाल में 45 सांसदों ने अपनी परेशानियों का किस्सा एक संयुक्त ज्ञापन के माध्यम से प्रधानमंत्री को प्रस्तुत किया था। उसके समाधान की बात तो दूर, प्रधानमंत्री ने उनकी सुनवाई तक नहीं की। सिख समुदाय अकाली दल के नेतृत्व में chamcha yug के अन्यायों के खिलाफ आंदोलन कर रहा है। ईसाई और पारसी लोग जीवन के सभी कारोबारों में सक्रिय, रुचिशील और संलिप्त हुआ करते थे, किंतु आज वे मोहभंग, अरुचि और उदासीनता की स्थिति में दिखाई देते हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि उनमें से कुछ योग्य व्यक्तियों ने बंबई से एक संगठन शुरू किया जिसका उद्देश्य मरने का अधिकार मांगना था। उन्हें मरने का अधिकार मिले या न मिले, किंतु chamcha yug ने उनकी रुचि, संलिप्तता बोध और भावना को पहले ही मार दिया है। चार, नेतृत्वहीनता की स्थिति बनाना। उत्पीड़ित और शोषित भारतीयों को अनेक चीजों की जरूरत है, किंतु उनकी सबसे अहम जरूरत है नेतृत्व। उनकी आबादी और समस्याओं की व्यापकता को देखते हुए उनकी नेतृत्व संबंधी जरूरत मात्रात्मक भी है और गुणात्मक भी। इतना बड़ा काम करने के लिए नेतृत्व अत्यधिक सक्षम और कल्पनाशील, रुचिशील और मेहनती, ज्ञानी और जानकार होना चाहिए और उसमें दूरदृष्टि, धैर्य और लगन भी होनी ही चाहिए। यही नहीं, नेतृत्व को समझदार भी होना चाहिए। उसमें उचित समय का बोध और इस बड़े काम की जरूरतों को पूरा करने के लिए अन्य सभी प्रासंगिक बोध होने चाहिए। किंतु दुर्योगवश पिछली कई शताब्दियों में ब्राह्मणी व्यवस्था ने शूद्रों और अतिशूद्रों में इन गुणों को कभी विकसित होने ने ही नहीं दिया। आज भी भारत के ऊंची जातियों के शासक इन गुणों को कभी विकसित होने दे रहे हैं।
चमचों को अवसर और प्रोत्साहन दिए जा रहे हैं, किंतु तमाम तरह की कठिनाइयां और अयोग्यताएं भी लादी जा रही हैं। इस सब ने उनमें नेतृत्वहीनता की स्थिति पैदा कर दी है। पांच विद्रोह की भावना का हनन। शताब्दियों से शूद्र और अतिशूद्र दुनिया के निकृष्टतम गुलाम बने रहे। अंग्रेजी राज के दौरान पश्चिमी शिक्षा और संस्कृति के प्रभाव में उन्होंने भारत में लगभग हर कहीं ब्राह्मणी संस्कृति के खिलाफ विद्रोह कर दिया। अब ऊंची जातियों के हिंदुओं के राज में इस तरह के विरोध को हतोत्साहित किया जाता है। दूसरी ओर चमचे बनाए जाते हैं और उनको प्रोत्साहित किया जाता है। काम की व्यापकता और खरे नेतृत्व की सर्वांगीण विफलता तो विद्रोह की भावना को जैसे मारे दे रही है। खतरा chamcha yug से समझौते का है। छह लोकतंत्र को निरर्थक करना। दुनिया में हर कहीं लोकतंत्र का मतलब होता है बहुमत का शासन, किंतु भारत में 10 से 15 परसेंट ऊंची जातियां 85 परसेंट लोगों पर शासन कर रही हैं। इन 85 परसेंट में से बावन परसेंट लोग मान्यता और अधिकारों से वंचित हैं। हमारे लोकतंत्र में वे अपने बूते कुछ भी नहीं कर सकते। लगता है अल्पसंख्यकों ने बहुसंख्यकों में से चमचे बनाकर अल्पमत के शासन को मजबूत कर लिया है। इस तरह chamcha yug ने भारत में लोकतंत्र को निरर्थक कर दिया है। सात देश को गरीब और पिछड़ा रखना। भारत विपुल भूमि, जल, खनिज और मानव संसाधनों वाला एक विशाल देश है जो वैज्ञानिक और तकनीकी दृष्टि से उन्नत है। इतना सब होते हुए भी यह विश्व का सबसे गरीब और पिछड़ा देश है। chamcha yug का यह निकृष्टतम अनिष्टकर प्रभाव है, क्योंकि यदि एक अल्पसंख्यक समुदाय को बहुसंख्यकों पर राज करना है तो उसे बहुसंख्यकों को अज्ञानी, असहाय, गरीब और पिछड़ा बनाकर रखना ही होगा। इस तरह बहुसंख्यकों को अज्ञान और असहायता की स्थिति में रखने की चिंता में शासक जातियों ने देश को गरीब और पिछड़ा बनाए रखा है।